सरकारी मशीन चोरी के मामले में आजम खान और उनके बेटे abdullah azam की जमानत अर्जी हो गई है खारिज। समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री azam khan और पूर्व विधायक abdullah azam पर पिछले साल नगरपालिका की सरकारी मशीन चोरी किए जाने का एक मामला दर्ज किया गया था। फिलहाल दोनों पिता पुत्र अलग अलग जेलों में बंद हैं, मगर उनकी जमानत को लेकर MP mla court में दाखिल की गई अर्जी खारिज कर दी गई है। कोर्ट से जमानत अर्जी खारिज होने को लेकर azam khan को लिए ये एक बड़ा झटका माना जा रहा है। समाजवादी पार्टी के वरिष्ठ नेता azam khan और उनके बेटे abdullah azam दो दो जन्म प्रमाण पत्र मामले में MP MLA लोअर कोर्ट से सात सात साल की सजा सुनाई जाने के बाद सूबे की सीतापुर और हरदोई की जेलों में फिलहाल बंद हैं। पिछले साल abdullah azam के दो करीबी दोस्तों अनवर और सालिम को पुलिस के द्वारा एक दूसरे मामले में गिरफ्तार किया गया था। इस दौरान भाजपा नेता बाकर अली खान की ओर से azam khan और abdullah azam सहित कई के खिलाफ नगर पालिका की सरकारी मशीन चोरी करने का मामला शहर की कोतवाली में दर्ज कराया गया था। रामपुर पुलिस के द्वारा अनवर और सालिम से जब पूछताछ की गई तो उनकी निशानदेही पर जौहर यूनिवर्सिटी के परिसर की जमीन में मशीन के दबे होने का हवाला दिया गया था। इसके बाद रामपुर पुलिस हरकत में आई और भारी फोर्स के साथ पहुंचकर आला अधिकारियों की अगुवाई में चोरी की गई सरकारी मशीन को जमीन से जेसीबी की मदद से खोद कर बाहर निकाला गया था। पुलिस ने इस मामले में धारा 409, 411, 201, 120 बी आईपीसी दो बटा तीन के तहत मामला दर्ज कर लिया था और इस पूरे प्रकरण में azam khan, abdullah azam, अनवर और सालिम सहित कई अन्य लोगों को आरोपी भी बनाया गया था। अपर जिला शासकीय अधिवक्ता सीमा सिंह राणा के मुताबिक रामपुर की नगर पालिका की सरकारी मशीन को चोरी करके ले जाने और उसे यूनिवर्सिटी परिसर में स्थित जमीन में खोदकर दबा देने के मामले में स्पेशल MP mla court और सेशन की अदालत ने azam khan की जमानत अर्जी को खारिज कर दिया है। वहीं जेल अधीक्षक सीतापुर को azam khan का उनकी बीमारी के मद्देनजर समय समय पर इलाज कराए जाने की अदालत की ओर से आदेश भी जारी कर दिए गए हैं।
देखिए, MP MLA सेशन कोर्ट में जो आज मैटर था, वो जो azam khan हैं और इनके जो बेटे हैं abdullah azam khan, इनका एक जो सफाई मशीन के संबंध में जमानत याचिका थी वो हमारी कोर्ट में लगी हुई थी और इसमें जो मुकदमा वादी हैं वाकर अली, इनके द्वारा कोतवाली में एक मुकदमा दर्ज कराया गया था कि जो सपा सरकार है इसमें सफाई व्यवस्था के लिए जो नगर पालिका रामपुर है इसमें मशीनें खरीदी गई थी। ये मशीनें मोहम्मद azam khan ने कुल जो कुलपति थे जौहर यूनिवर्सिटी के, उन्होंने अपने यहाँ साफ सफाई के लिए लगा रखी थी और सरकार बदलने पर इनको कटवा के तोड़वा के इनको ज़मीन में गाड़ दिया था, जो कि जो 2022 में रिकवर की गई थी। अनवार सालिम है जो इसके सह अभियुक्त, उनकी निशानदेही पर। तो ये वो मामला था, इसमें उन्होंने स्थायी बेल लगाई थी। वो जमानत याचिका आज माननीय न्यायालय द्वारा खारिज की गई है।
तो अब क्या होगा इसमें अगली कार्रवाई क्या होगी?
अगली कार्रवाई अब इसके लिए, क्योंकि यहाँ से जमानत याचिका खारिज हो चुकी है, अब माननीय उच्च न्यायालय में ये लोग जाएंगे।
और कौन सा मामला खास था मैम?
आज मेन यही मैटर था जिसमें इन दोनों लोगों की जमानत याचिका खारिज हुई है। जो सफाई मशीन बरामद हुई है जौहर यूनिवर्सिटी से, जो इनके यहाँ से बरामद हुई थी, रिकवरी की गई थी, उसके संबंध में ये मैटर था।
आपका नाम पद?
आ, मेरा नाम सीमा सिंह राणा है, सहायक जिला शासकीय अधिवक्ता फौजदारी, MP MLA court.
UPnews9 के लिए रामपुर से मुजस्सिम खान की रिपोर्ट।